तो हरिदवार की तस्वीरे आपको दिखाएं, अब आपको राजिस्तान की तस्वीरे दिखाते हैं, यहाँ भी हालात बेकाबू हैं जहां बीकानेर में बारिश की वज़र से हाल देखिए कैसे बेहाल है मौनसून की पहली बारिश में ही सडके समंदर सरीखे लगने लगी जहां बारिश से लोगों को राहत मिली तो मौनसून की बारिश आफ़त बनकर आई आप देख पा रहे हैं कैसे गलियों में पानी बै गया है लोगों के घरों तक पानी पहुच गया है सडकें पानी में डूबी होई नजर आ रहे हैं, पूरी नदी ऐसा लग रहा है, यहां बह रही है, यह सडक है और अब राजसान के धौलपूर की तस्वीर आपको दिखाने जा रहे हैं, यहां भी हालात खराब हैं धौलपूर में एक घंटे की बारिश ने प्रशासन के दावों की पोल कोल दी, महस एक घंटे की बारिश में सडकें जलमगन हो गई, चारो और पानी ही पानी नजर आ रहा है, कुछ जगा तो घुटनों तक पानी दिखा है, यहाल देखकर लोगों में स्थानी प्रशासन के खिलाफ गुस्सा भी रहे, तो राजस्तान से ही दो तस्वीरे आपको दिखाने जा रहे हैं, एक तरफ बीकानेर के हालात हैं, तो दूसरे तरफ धौलपूर की बारिश है, जो लगातार बारिश की वज़े से लोगों की मुसीबते बढ़ गई हैं, एक घंटे की बारिश ने ये हाल बना दिया है, राजस्तान की सडकें लबालब पानी से भरी हुई, लोगों के लिए दखते ज्यादा है, घुत्नों तक पानी बढ़ा है, लोगों के घरों में पानी गुज़ गया है और राजस्तान की बाद चलिए जमू का रुक करते हैं, जमू कश्मीर के पुंच की तस्वीरे आपको दिखाते हैं, आप देख पा रहे हैं इन तस्वीरों में जों दिखा रहे हैं आपको, मेंडर के बहरा नदी में बाड़ा चुकी है, बादल फटने से अचानक नदी का जलस्तार बढ़ गया है, पानी का ये प्रवाब मन को डरा रहा है, लग रहा है इसके रास्ते में जो कुछ आएगा उन सब को अपनी आगोश में लेगा